तो देखिए यहाँ पर लगातार हम तस्वीरें आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आनंद हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। आनंद, आपके पास क्या तस्वीरें?
देखिए मोनिका, मैं आपको सीधी तस्वीर दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए पुलिस ने अभी खदेड़ा यहाँ पे प्रदर्शनकारियों को। देखिए यहाँ पे प्रदर्शनकारी जो है उन्हें यहाँ पे वापस जाने के लिए कहा जा रहा है। देखिए यहाँ महिलाएं जो है वो लगातार यहाँ पे अपना प्रदर्शन कर रही हैं और यहाँ पे पुलिस की भारी डिप्लॉयमेंट जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखने को मिल रही है। यहाँ पर अभी ये देखिए महिलाएं यहाँ पर लगातार ये जो है प्रदर्शन कर रही हैं और लगातार तिरंगे के साथ यहाँ पर प्रदर्शन हो रहा है। यहाँ पे स्थिति अभी तनावपूर्ण हुई थी। देखिए यहाँ पर पुलिस जो है वो लगातार खदेड़ने की कोशिश करी है। देखिए कुछ कुछ लोगों को देखिए यहाँ पर पकड़ के ले जाया जा रहा है। देखिए मेरे कमरे में कैमरे में सीधे तस्वीर दिखाई। ये देखिए अर्धसैनिक बलों के जवान जो है वो अलर्ट में आ गए हैं। यहाँ पे देखिए बिल्कुल RAF के जवान जो है यहाँ पर अब भीड़ को जो है देखिए ये देखिए कुछ प्रदर्शनकारियों को यहाँ पे हटाया जा रहा है। वो देखिए यहाँ पर पुलिस ने देखिए ये बल प्रयोग यहाँ पर हल्का किया जा रहा है कि यहाँ पे प्रदर्शनकारी जो है वो यहाँ से हटे। ये सीधी ये तस्वीर दिखाऊंगा देखिए मैं आपको। यहाँ पर अब पुलिस एक्शन में आ गई है क्योंकि पुलिस लगातार यहाँ पर कानून व्यवस्था का हवाला दे रही है। और मोनिका ये ग्राउंड जीरो की तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर लगातार अब जो प्रदर्शनकारी है वो यहाँ पे पीछे हटे हैं यहाँ से, और यहाँ पर फोर्स जो है वो पूरी तरह से तैनात नजर आ रही है।
बिल्कुल आनंद, क्या किसी को डिटेन किया गया है अभी?
ये देखिए सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
क्या कुछ छात्रों को डिटेन किया जा रहा है?
बिल्कुल देखिए यहाँ पर कुछ लोगों को यहाँ पर वाहन है सरकारी, देखिए उसमें वो ये बस जो है उसमें डिटेन करके यहाँ पर ले जाया जा रहा है। प्रिवेंटिव अरेस्ट जिसे कहते हैं, जिसमें छोड़ दिया जाता है बाद में कुछ समय के बाद। लेकिन यहाँ पर कानून व्यवस्था का हवाला देके देखिए कुछ लोगों को यहाँ पर जो बस है उसमें यहाँ पर रखा जा रहा है और पुलिस लगातार अपील कर रही है कि जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है वो खराब ना हो, लेकिन लगातार लोग सरकार के खिलाफ जो है वो इस सड़कों पर नजर आ रहे हैं और यहाँ पर जगह जगह पुलिस की जो तैनाती है वो यहाँ पे नजर आ रही है। देखिए यहाँ पे लगातार कुछ लोग जो है अपनी बात रख रहे हैं। मोनिका उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर लगातार देखिए प्रदर्शन हो रहा है और ये देखिए लगातार यहाँ पर ये देखिए ये तस्वीरें हम आपको सीधी दिखा रहे हैं। देखिए ये लगातार देखिए ये तस्वीरें आपको दिख रहा है, ये गाड़ी में यहाँ पर लोगों को यहाँ पर ले जाया जा रहा है और फोर्स की तैनाती जो है वो भी यहाँ पर देखिए ये लगातार जो है वो हम आपको फोर्स की तैनाती में यहाँ पर लगातार ये दिखा रहे हैं। यहाँ पर
बिल्कुल हम देख पा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर देखिए जो प्रदर्शनकारी हैं उन्हें बस में भरकर ले जाया जा रहा है, डिटेन किया जा रहा है, खदेड़ा जा रहा है, लाठी डंडों का इस्तेमाल यहाँ पर किया जा रहा है, टीयर गैस का इस्तेमाल किया जा रहा है। चार कैमरों के जरिए आप तब समझने की कोशिश कीजिए, लोहे की दीवारें, चप्पे चप्पे पर बैरिकेटिंग, सड़कों पर कंटीली तारे। पुलिस ने देखे कि किस तरीके से कोलकाता की तमाम सड़कों को छावनी में तब्दील कर लिया है और ऐसे में अब देखिए आर पार की लड़ाई जो प्रदर्शनकारी और पुलिस के बीच में हो रही है। आनंद, आपके पीछे जो हम बस देख पा रहे हैं काफी लोगों को डिटेन किया गया है, क्या कोई बातचीत आप कर पाएंगे, कुछ पूछेंगे उनसे?
देखिए मोनिका, ये बस में लोग लगातार जस्टिस की मांग कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको देखिए तस्वीर दिखाता हूँ। ये जो रोड है इस पे आप देखिए, इस पे भारी भीड़ इस तरफ से आई थी। अभी अचानक से जो सीएम का जो कार्यालय वहां पे जाने के लिए आगे बढ़ रही थी और एकदम से पुलिस और जो आरएएफ के जवान है वो यहाँ पर अलर्ट मोड में आए। देखिए अब यहाँ पे अभी पूरी तरह से खदेड़ा गया है भीड़ को, बहुत सारे लोगों को डिटेन किया गया है, प्रिवेंटिव अरेस्ट जिसे बोलते हैं, और बसों में भरा के ले गया है। स्थानीय लोग जो है देख सकते हैं आप, वो भी जिसमें महिलाएं यहाँ पे लगातार पुलिस के प्रदर्शन, पुलिस की जो कार्रवाई है उसका विरोध कर रहे हैं और लगातार यहाँ पर we want justice के नारे लगा रहे हैं। तो देखिए ये सड़क पर अभी भारी तादाद में पुलिस फोर्स है, लेकिन अब ये सड़क पर केवल पुलिस नजर आ रही है। देखिए आगे भी, देखिए आगे भी कुछ प्रदर्शनकारियों को खदेड़ा जा रहा है यहाँ पर, जो यहाँ पर कानून व्यवस्था खराब करने की कोशिश कर रहा है और पुलिस अब पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ गई है। और अभी वाटर कैनन का इस्तेमाल भी जो है हमारे दूसरी तरफ जहाँ पर आशिका खड़ी हुई है वहां पर अभी हुआ है।
बिल्कुल आनंद, सवाल तो यही पूछा जाएगा ना कि इसे जंग का मैदान क्यों बना दिया गया, छात्र तो सिर्फ विरोध कर रहे थे। आशिका हमारी सहयोगी लगातार बनी हुई है, वहां पर भी देखिए हालात जो है तनावपूर्ण बने हुए हैं। आशिका, क्या तस्वीरें आप दिखाएंगी?
देखिए बिल्कुल, मैं यहाँ पर पुलिस बैरिकेड पर खड़ी हूँ और आपको तस्वीरें दिखा रही हूँ। ठीक यहीं पर वाटर कैनन कोलकाता पुलिस का, जहाँ से बौछार की गई प्रदर्शनकारियों को अभी पीछे हटा दिया गया है। अब कोलकाता पुलिस की जो टीम है वो आगे बढ़ करके जो प्रदर्शनकारी हैं उनको पूरे इस इलाके से दूर हटा रही है, क्योंकि ये बहुत ही संवेदनशील इलाका है। नबान्नो जाने का सीधा ये रास्ता आप मेरे पीछे है और इसी रास्ते पर सबसे ज्यादा पुलिस की तैनाती, क्योंकि प्रदर्शनकारी कहीं भी पहुंच जाए, नबान्नो के आसपास न पहुंच सके, यही कोशिश कोलकाता पुलिस की, हावड़ा पुलिस की थी, जहां पर जगह जगह पर हंगामे की तस्वीर देखने को मिली आपको। यहां भी हंगामा हुआ, टीयर गैस। अब कोलकाता पुलिस की टीम वहां आगे बढ़ करके प्रदर्शनकारियों को बिल्कुल पीछे हटाने की कोशिश कर रही है।
बिल्कुल हम देख पा रहे हैं कि किस तरीके से लोगों को दौड़ा दौड़ा कर, भगा भगा कर जो है खदेड़ा जा रहा है। देखिए पुलिस बल का प्रयोग किया जा रहा है, टीयर गैस के गोले दागे जा रहे हैं। लेकिन इस बीच कहीं ना कहीं सवाल तो आशिका यही है ना कि इसे जंग का मैदान क्यों बना दिया गया? ये तो सिर्फ प्रदर्शन था, वो तो कह ही रहे थे हम शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करना चाहते हैं, फिर इतनी बैरिकेटिंग, इस तरीके की किलेबंदी क्यों की गई?
नहीं देखिए, कोई भी, चाहे पुलिस मुख्यालय हो, राज्य सरकार का कोई दफ्तर हो, मुख्यालय हो, मुख्यमंत्री का कार्यालय हो, हर जगह पर बाय डिफॉल्ट जो पहले आईपीसी की धारा 144 होती थी, अब बीएनएसएस के तहत 163 वहां पर लागू होती है बाय डिफॉल्ट, यानी कि वहां पर 4 लोग से ज्यादा इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में पुलिस के लिए मजबूरी है कि कोई भी प्रदर्शनकारी हो उनको आगे न बढ़ने दे।
आज पहली बार बहुत nabanna abhijan मैंने देखे, आज पहली बार पुलिस की तरफ से कार्यक्रम के पहले सुबह से लगातार माइकिंग हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि अगर शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन होता है तो पुलिस कोई भी कदम नहीं उठाएगी, लेकिन अगर इससे आगे बढ़ने की कोशिश प्रदर्शनकारी करते हैं, क्योंकि यही ठीक ब्रिज पर चढ़ने का रास्ता है, यहीं से मुख्यमंत्री भी जाती हैं रोज अपने कार्यालय, और मुख्यमंत्री आज भी पहुंची है, कार्यालय के अंदर है, पूरी परिस्थिति पर नजर।
আমার একটা মেয়ে আছে, আজকে একটা মেয়েকে আমরা হারিয়ে ফেলেছি, তাই এসেছি। ছেড়ে দিন আমাকে দিদি, ছাড়ুন।
लेकिन आशिका, सवाल तो यही पूछा जाएगा ना, आप गुस्सा कीजिए, आप नाराजगी जाहिर कीजिए, आप विरोध प्रदर्शन कीजिए, लेकिन अगर सुरक्षा बलों की तरफ से इस तरीके के इंतजाम किए जाएंगे, आप देखिए किस तरीके से आंसू गैस के गोले जो हैं वो दागे जा रहे हैं, तो ये बवाल तो ज्यादा बढ़ेगा ही ना, उग्र तो होगा ही ये प्रदर्शन। छात्रों को रोकने के लिए इस तरीके की कंटीली तारें लगाई गई हैं, बैरिकेटिंग्स लगाए गए हैं, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा रहा है, 6000 से ज्यादा पुलिस बल जो है उनकी तैनाती की गई है, पूरे इलाके को जो सचिवालय भवन है उसे उसकी किलेबंदी कर ली गई है। देखिए किस तरीके से लोगों को डिटेन किया जा रहा है। ऐसे में कई सवाल जो इस विरोध प्रदर्शन के बाद जो है वो खड़े हो रहे हैं। लेकिन आप देख पा रहे हैं जो मार्च है वो लगातार आगे बढ़ता हुआ जा रहा है। हालांकि एक पोर्शन जो एक रूट था वहां से फिलहाल जो है प्रदर्शनकारियों को खदेड़ दिया गया है, कुछ प्रदर्शनकारियों को डिटेन भी कर दिया गया है। आप देख पा रहे हैं। आनंद, आपके पास क्या तस्वीरें नजर आ रही है? आशिका जहां पर मौजूद है वहां से तो तमाम प्रदर्शनकारियों को खदेड़ दिया गया है, खाली कर दी गई है वो सड़क पूरी।
देखिए मोनिका, ये खिदीरपुर का इलाका है, आगे आप और देख रहे हैं यहाँ पर देखिए प्रदर्शनकारी आगे काफी तादाद में इकट्ठा हुए हैं। अभी हमने देखा एक दो यहाँ पे स्थानीय लोगों ने पत्थर भी जो है पुलिस पार्टी के ऊपर मारे और देखिए यहाँ पर भारी फोर्स जो है अब उसकी तैनाती यहाँ पर कर दी गई है। पूरा ये इलाका खाली करा लिया गया है। यहाँ पर अभी सैकड़ों की तादाद में जो प्रदर्शनकारी वो पहुंचे थे, उग्र हुए और उसके बाद पुलिस ने यहाँ पर हल्का बल प्रयोग करा, बहुत सारे लोगों को डिटेन किया और जिन्हें बस में भर के यहाँ से दूसरी जगह ले जाया जा रहा है। देखिए आगे, ये आगे रिहायशी इलाका और यहाँ पर स्थिति खराब ना हो, जिसको लेकर लगातार पुलिस की जो मौजूदगी है देखिए पूरे इलाके में नजर आ रही है। आगे काफी रिहायशी इलाका है, यहाँ पे हजारों की तादाद में लोगों के घर बने हुए हैं और पुलिस लगातार अपील कर रही है कि वो अपने घरों में रहे, बेवजह बाहर ना निकले अगर, और यहाँ पर जो है वो कानून व्यवस्था को हाथ में ना लें, क्योंकि स्थिति अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर बहुत तनावपूर्ण हो गई थी और उसके बाद पुलिस ने यहाँ पे लाठीचार्ज करी, यहाँ पे खदेड़ा आरएएफ के जवानों ने, जिसके बाद आप देख सकते हैं आप स्थिति थोड़ी कंट्रोल में यहाँ पे नजर आ रही है।
बिल्कुल, हमने देखा आनंद।